हेलो रिवान, वेलकम टो फार्मारोक्स यूट्यूब चैनल, फार्मारोक्स के यूट्यूब एजूगेस्टनल चैनल में आपका स्वागत है इन टोडेस वीडियो लेक्चर, वी विल स्टड़ी इन डेटेल अबाउट दा, मैडिसिन्स फॉर कॉफ तो ये वीडियो लेक्चर में हम जो कॉफ, कि जो वेट कॉफ होता है, कि जिसको हम खासी कहते हैं, कि जिसके अंदर म्यूकस और फ्लैम प्रेजंट होता है तो वो कॉफ के बारे में हम डेटेल में स्टड़ी करेंगे, प्लस उसके लिए कौनसे मेडिसिन्स वगेरा हम यूज करते हैं, कौनसे हर्बल को भी हम ट्राइ करते हैं क्योंकि हर्बल्स भी काफी इफेक्टिव है, वेट कॉफ के अंदर, एस वेल एस जो हमारे दूसरे मेडिकेशन से, कि जो अलग-अलग टाबलेट डूज स्पॉम में है, एस वेल एस जो हम लॉजेंजिस कहते हैं, सीरप सो अगेरा होती है, तो सभी के बारे में हम डेटेल में स्टडी करते हैं, आज के ये वीडियो लेक्चर में, so let's start in this lecture, so be updated with the pharma knowledge, for that subscribe the channel and press on the bell icon and never miss any video of pharma rocks, pharma rocks का mobile application अब अवेलेबल है, तो अगर आप android app के user है, तो डाउनलोड करिये app, google play store पर से, अगर आप apple iphone यूज कर रहे है, तो app store पर से ये app को डाउनलोड कर सकते है, अमने description box में दी हुई है, तो दोनो links जो है आप चेक करेंगे, description box के अंदर, and you can access the study material in pdf as well as these are the printed study material options, then you can access the test series which is online, available on app, also the video lecture and special test series for drug inspector examination, so get these facilities on the app pharma rocks, download this app pharma rocks, android app on google play, apple iphone app on app store, so first our main important point is a cough, कि what is cough, कि जिसको हम हिंदी में खासी कहते हैं, तो coughing is a common reflex section, that clear our throat of mucus और foreign irritants, कि जो हमारा ये throat का जो पार्ट है पूरा, अगर ये throat का जो पूर्शन है, उसके अंदर कोई, समझो की foreign irritants है, foreign irritants, जैसे कि कोई dust है, कोई वहाँ पे कुछ भी object है, कोई भी object वहाँ पे आपके गले के अंदर फसा हुआ है, कोई food के particles भी समझे चले गए है, also the food particles, तो जब हम खासी खाते है, कि जब आपको खासी आती है, उस वक्त, यह यहाँ से जो release होता है, mucus के साथ, तो वह वहाँ से बाहर आ जाता है, कि जो एक type का common reflex section कहा जाता है, कि जैसे reflex है, हमारे body के अंदर है लग लग reflex होते है, तो एक automatic process के तौर पे, कि जब एसे foreign particles, कोई एसे irritants है, dust है, कोई object है, कोई food particles समझो कि वहाँ पे throat के अंदर चला गया है, और वो आपको परेशान कर रहा है, तो वो जो objects है, foreign irritants है, वो हमारे गले में से हम easily बाहर निकाल देते है, due to this coughing, while everyone cough to clear their throat from time to time, और हम even सब सुबस जब आप brush वगेरा करते है, उस वक्त भी हम यह हमारा throat है, वो proper clear करते हैं, everyone is cough to clear their throat from time to time, a number of conditions can cause more frequent coughing, but normal जो condition होती है, उसमें सब cough coughing करते हैं, in normal, कि it is your routine, कि हम कई सकते कि वो एक routine process है, कि जब हम सुबह उड़ते हैं, तब भी हमारा throat clear करते हैं, as well as कोई सी भी time, जो है वो normal खासी, जो है, वो हमें आती है, और वो खासी के कारण, जो भी कोई foreign objects, irritants, हमारे गले के अंदर जो फसे हैं, वो उसके साथ निकल जाते हैं, plus, यहाँ पे involve होता है mucus, because कोई हमें irritation ना हो, कि जब यहाँ के समझो कि यहाँ पे कोई object है, irritant है, तो जब यह mucus उसके साथ involve हो जाएगा, तो mucus समझो कि उसके आसपास जमा हो जाता है, और mucus के साथ वो खासी के साथ जो है वो बहार निकल जाता है, तो एक टाइप का वो mucus जो है, वो lubricant का का काम करेगा, कि जिससे वो object के कारण हमें कोई, यहाँ पे irritation ज्यादा ना हो, easily वो जो है वो हमारे oral cavity के थुरू, mouth के थुरू खासी द्वारा वो बहार निकल जाए, तो यह है वहाँ पे mucus का importance बन जाता है इस टाइप के खासी के अंदर, कि जिसको हम weight cuff कहते हैं, weight, cough, and coughing, कि जिसके अंदर involved होते हैं, specially mucus and जो हम phlam कहते हैं, वो दोनों इसके अंदर involved होते हैं, बट जब कोई disease condition होती है, जब कोई आपको disease होती है, कि जैसे कि कोई भी disease, like simple में यहाँ पे बता दो कि किसी को हुआ है, TB हुआ है, कि tuberculosis के कारण भी, जो है वो coughing, जो है वो काफी increase होता है, chest के अंदर काफी cough जमा हो जाता है, then, जो pneumonia condition है, प्लस किसी को अस्थमा हुआ है, cough and cold की condition produce हुई है, उस वक्द यह cough की जो amount है, वो increase होती है, जिसको हम कहते है, acute cough, cough that lasts for less than three weeks, कि normal जो है, वो समझो की 10-15 मिनिट के लिए, आप समझो की खासी आपको आती है, और फिर वो बंध हो जाती है, फिर समझो की 2-3 दिन के बाद, या 15 दिन के बाद आपको खासी आती है, या फिर आप normally, जब brush करते दौरान, या किसी भी खाना खाने के बाद, जब ऐसा कुछ आपको लगता है, कि कोई foreign irritants आपके, गले में present है throat के अंदर, तो आप coughing करते हैं, और उनको निकाल देते हैं, बट ये condition जब काफी दिनों तक चले, continuously आपको इस तरह से होता ही जा रहा है, प्लस, without any type of foreign irritants, आपको continuously coughing हो रहा है, प्लस, उसके अंदर जो फ्लेम है, म्यूका से वो भी, उसकी अमाउंट भी ज़्यादा increase होती जा रही थे, जिसको हम कहते हैं sputum, जिसको हम कहते हैं sputum, कि sputum जो है वो excessive amount में, जो है वो बन रहा है, coughing excessive हो रही है, as well as, कि जो हम कहते हैं phlegm, वो भी excessive amount में create हो रहा है, म्यूका से excessive create हो रहा है, तो वो condition फिर हम कहते हैं, कि person को acute cough है, तो a productive weight or chesty cough is, when you have a cough that produce mucous or phlegm, कि जिसको हम कहते हैं sputum, कि ये word के उपर आपको खास concentrate करना है, कि weight cup जो हम कहते हैं, कि weight और chesty cough, कि ये वाला जो chest का portion है, वहाँ पे जो है, वो phlegm काफी सारा जमा हो जाता है, plus हम कहते हैं कि sputum and दूसरी चीज़ है mucous, that contain the mucous, कि वो phlegm भी produce कर रहा है, sputum as well as mucous, ये तीनों के amount, जो है वो increase होते हैं, you may feel congested and have rattly or tight chest, अब जब एस तरह का पूरा जो mucous, वो जमा हो जाता है आमारी chest के अंदर, तो आपको येसा लगता है, tight chest जिसा लगता है, congestion जिसा लगता है कि वहाँ पे कुछ फसा हुआ है, और वो उसको निकालने के लिए आप regularly coughing करते हैं, कि continuously वो person जो है वो coughing करेगा, उनको वहाँ से chest में से निकालने के लिए, और continuously हम देखते हैं कि जो TB के कुछ patients आप देखते हैं, अस्थमा के देखते हैं patients, plus common cough and cold कि जब काफी severe condition, उस वक्त भी patient जो है वो continuously coughing करता है, और जब आप उसको observe करोगे, तो उसके body के अंदर mucus, sputum as well as phlasm, यह तीनों का जो level है, वो काफी increase होता है और उसको diagnose करने के लिए, specially chest x-ray किया जाता है, chest का x-ray जो है वो जरूर से निकाला जाता है, उससे पता चलता है कि कितने amount में कौन से जगा पे, यह sputum या फिर जो हम कहते हैं phlam या फिर mucus, वो जमा हुआ है, तो उसको अब दिरे दिरे आपके body में से remove करवाना है, as well as उसके जो production है, वो reduce करना है, कि जब उसके हम treatment में दो चीज़ का ध्यान रखते हैं, कि एक तो आपको reduce करना है उसका production, एंड second चीज़ हम ध्यान रखेंगे, कि increase करेंगे उसका expel out, expel out मतलब कि आपके body में से वो निकल जाएगा, explain out दो तरीके से होता है, एक तो आपका oral through हो जाता है, plus rectum के through, stool के अंदर भी कई बार cough जो है वो निकल जाता है, कि आपका जो stool generate होता है, उसके अंदर भी कई बार ये mucos over root से भी निकल जाता है, आपके body में से, वो chest में से as well as, जहाँ पे भी ये mucos excessive जमा हो रहा था, वो body में से expel out हो जाएगा, तो patient को comfortable feel करवाने के लिए, उसकी proper treatment कर लेनी, तुरंत जरूरी है वरना आगे जाके, बहुत सारे complications होते हैं, तो symptoms are often worse, when waking up from sleep and when talking, अब जब इस type का जो person है, वो जब उठता है सुबह, waking up from sleep, कि जब सुबह उठते हैं, या भी किसी भी time आप सोए हैं, उठते हैं, उस वक्द भी ये problem जो है, वो काफी खराब होती है, plus when talking, जब आप किसी के साथ बात कर रहे हैं, उस वक्द भी आपको थोड़ा सा बोलेगे, फिर से आपको खासी आएगी, again you talk something, and again you have coughing, so this condition become more difficult when you are talking, or when you are waking up from the sleep, कि जब आप सुबह उठते हैं, या भी किसी भी time सोने के बाद आप उठते हैं, और किसी के साथ बात्चित कर रहे हैं, तो उस वक्त ये coughing जो हैं आपको काफी परेशान करेगी, even जो आपकी जो condition है, वो भी दिरे-दिरे काफी खराब होती जाती है, तो वो जो coughing हैं वो आगे जाके फिर अलग-अलग complications produce करता है, even fever भी हो सकता है, cold भी हो सकती है आपको, and पूरा जो body है वो pain भी करता है, उसके symptoms के तोर पे, तो the weight cough may be symptoms left after a common cold infection, तो ये एक चीज है कि जब इसके symptoms जो है, develop होते हैं, after a common cold infection, कि जब आपको common cold, कि जो हम कहिए दे सर्दी जब आपको हुई थी, तो सर्दी होने के बाद, जो है आपकी chest के अंदर इस तरह से cough, जो है वो काफी amount में जमा हो जादा, कि जैसे मैंने आपको समझा था, कि हमारे body के three basic elements, कि जो हम कहिए थे कि वाथ, pith, and cough, कि जो आयरवेदा, जो है हमारा medicinal system, उसके अंदर ये कहा जादा, कि वाथ, pith, and cough, कि वाथ, मतलब कि जो वायू, कि जो gas है, pith, मतलब कि जो हमारे body के अंदर रहा acid है, and जो cough है, कि जो हम यहाँ पे बात कर रहे है, आज के lecture के अंदर, cough, कि जो mucus, कि जो proper amount पर, तो ये तीनों का जब balance होता है, तब तक सही है, बट जब अलग-अलग disease condition होती है, उसमें ये जो है, वो disturb होता है, और उसके amount जो है, वो increase भी होती है, and decrease भी होती है, अगर without mucus, जो coughing होता है, वो हमने already सिखा, dry cough, dry cough का lecture, जो है, वो आपको मिल जाएगा, कि जो हमने previous lecture में ही upload किया था, यहाँ पे eye button पे click करोगे, तब को dry cough का जो lecture है, वो मिल जाएगा, कि जिसके अंदर कोई mucus नहीं होता, सिर्फ सूखी खास्ती आपको आती है, बट ये वाला जो condition है, वो है weight, यहाँ पे जैसे लिखाएगी, a productive weight or chesty cough, तो उसके causes क्या है, what are the various reasons of this cough, कि जो है specially weight cough, weight or chesty cough, तो यहाँ पे हम देखेंगे, देख तो smoking, कि जो smoker से उनको ये condition, जो है वो बार-बार produce होती है, उनके body के अंदर, प्लस जो lungs भी साथ है, उसाथ damage होती जाते है, तो जो normal respiratory tract का जो condition है, वो काफी दिरे-दिरे भी गड़ता जाता है, जिसके कारण, respiratory tract के related infections उसमें बढ़ते हैं, और इसके अंदर involve है increasing coughing, फिर दूसरी condition की जो अस्थमा के बेसंट है, कि जिनको अस्थमा है, उनके लिए भी ये जो है cough increase होता है, then post-nuzzle drift, post-nuzzle drift की जो nozzle discharge होते हैं, तो post-nuzzle drift उसके बाद जो है, वो condition जो है, वो produce होती है cough की, कि जो हम कहेते हैं कि common आपको cold हुआ था, तो common cold जो infection था, उसके बाद ये condition जो है, वो काफी increase हो जाती है, as well as COPD, chronic obstructive pulmonary disease की, जो pulmonary disease होती है, COPD and chronic bronchitis, ये सब भी disease हम cover करने ही वाले है, asthma, COPD, chronic bronchitis, ये सब भी disease हम, detail में study करेंगे, with their pathophysiology and, causes, sign and symptoms, किस तरह से उसके treatment हो जाएगी, अगर आप, इसके लिए आप channel को जरूर से subscribe कर लेना, upcoming days में ये सभी हम topics cover करेंगे, GERD and acid reflux, वो already हमने cover किया है, कि वो lectures तो आपको मिल ही जाएगे, कि उसके अंदर भी, एक reason है, cough को increase होने का, कि acid जो है, वो हमारा pit है, तो pit imbalance होता है, तो, element cough and vio, वो भी disturb होते हैं, उसके लावा किसी person को pneumonia है, और acute bronchitis है, कि चाहे acute हो या chronic bronchitis, coughing जो है वो increase होती है, and also during the pneumonia, तो usually हम simply एक समझे, तो जब GERD हो आपको, gastroesophagal, reflux disease या फिर acid reflux हो रहा है, और respiratory tract का किसी भी तरह से infection है, RTI जब हम करहे है, respiratory tract के infections के लाइग, asthma का है, या फिर COPD का है, chronic bronchitis, pneumonia, acute bronchitis, any type of respiratory tract infection, may cause this coughing, so what are the signs and symptoms of this cough, that first is runny or stuffy nose, second is feeling of liquid running down, the back of our throat, that is post-nuzzle drip, कि ये जो nose का जो portion है, और उसके पीछे जो पूरी जो न हमारी नuzzle drip समझो की जा रही है, और आगे जाके वो lungs को मिलेगी, तो liquid running down, कि वहाँ से आपको ऐसा लगते है, कि जो liquid है, वो वहाँ पे चाहे फसा हुआ है, या फिर वो liquid नीचे की और जा रहा है, या फिर कुछ liquid जो है, या फिर ऐसा tightness आपको लगती है, chest के अंदर, तो वो condition है, sign and symptoms उसके कहा जाएंगे, फिर frequent throat clearing, अब जब आप normal condition में इसे होते है, तो आप घंटों दक बोलते है, या फिर कुछ भी काम करते है, तो हम जो है वो throat जो है वो clear नहीं करते, समझे कि सुबह उठने के बाद, या फिर रात को सोते समय, या फिर खाना खाने के बाद, कई बाद किसी को coughing जिसा होते है, तो that was some normal, बड़ समझे कि frequently आप throat clearing कर रहे है, by coughing, continuously आपको खासी आ रही है, तो वो ये symptom है कि ये person को coughing जो है, वो हुआ है, फिर sore throat, गले में खारास जिसा आपको लग रहा है, तो वो भी एक उसका symptom है, coughing का, hoarseness, hoarseness जो condition है, कि specially, कि आपकी आवार्स जो है, काफी change होती है, इसके अंदर, कि जिसको हम कहा जाता है, specially, changing voice, procent, कि hoarseness जैसा voice आपका हो जाता है, जिसको हम कहा सकते हैं, कि जैसे horse किस तरह से जो आवार्स करता है, वैसी condition जो है, वो कही जाते है कि hoarseness then wheezing or shortness of breath wheezing or shortness of breath ये condition produce होती है then heartburn or sore taste in your mouth heartburn होता है कि आपको जैसे chest में जैसे burning होता है वैसे heart burning होता है and a sore taste in your mouth हमारे mouth के अंदर हमें sore taste जैसा लगता है in rare cases coughing of the blood कि जो हम कहते है कि TB कि जो TB की जो patients होते है उनके अंदर coughing के साथ blood भी आता है तो ये सब condition जो हो produce होती है और in coughing तो अब जो बात है next वो है medicines for cough कि जो weight cough है specially weight cough तो उसके लिए हम कौन से medicines पगेरा यूज़ करेंगे तो सबसे पहले है expectorant वो class के medicines यूज़ का जयती है second है demulsants है mucolytics है antitazivs है and bronchodilators तो ये जो main drugs है for cough तो ये जो point है वो काफी अच्छे से आपको समझने है कि ये जो अलग-अलग class की जो medicines है expectorant demulsants mucolytic antitazivs and bronchodilators तो उसमें हम सरवात करेंगे सबसे पहले antitazivs herbal drug में से तो जो वसा का करके जो herb है वसा का herb वो काफी popular है to treat the cough कि या पर हम देख सकते है वसा का powder है उसका वसा का powder है कि जो special हम उसके leaf होते है वसा का के leaf उनका powder निकालते तो ये है वसा का ये वाला उसका ये plant कि आप plant देखो तो इस तरह से आपको ये plant देखने को मिलेगा वसा का और आपको नस्दिक से समझो कि मैं आपको दिखाओ तो ये वाले जो है उसके इस टाइप के ये leaf present होते है तो वसा का का जो leaf है वो काफी effective रहता है patients को coughing के अंदर कि जो specially जो weight cough है उसके अंदर ये जो herbal medicine है वो काफी effective है very very effective तो उसको जो use करने के जो हम तरीके कहें तो market के अंदर तो उसके cough syrup वगेरा तो available है बट इसको एक और तरीके से भी use करते कि जब इसके हम जो बनाते है कि जो हम herbal kada बनाने की जो बात करते है तो आप समझो कि 1000 ml जितना पानी लेते है 1000 ml जितना water लेते है प्लस इसके 5 to 6 जितने आप इसके leaf लेते है leaf of vasaka फिर थोड़ा सा ginger आप इसके अंदर mix करते है प्लस समझो कि थोड़ा सा आपको जरूरत लगे तो honey भी mix कर सकते है प्लस turmeric powder और ये सब का combination जो है वो थोड़ा सा आप करे गरम करे उसको और उसको गरम करने के बाद जो भी आपको वो काड़ा मिलेगा उसको कर लीजी आफ filter तो उसको अच्छे से filter करके फिर वो जो आपको liquid मिलेगा वो directly आप patient को दे सकते हैं समझी के 1000 ml आपका पना है तो उसको चार टाइम ले सकते हैं कि सुबह 250 ml जितना वो पेशन लेता है फिर दोपहर में 250 ml लेता है 250 ml in evening and 250 ml in night तो टोटल चार टाइम इस तरह से लेगा दो या तीन दिन के लिए तो भी आगे जो हम medicine सिखने वाले है उसकी चाहे use ना ही करनी पड़े directly आपका ये herbal जो उसका जो काड़ा तयार होगा उससे से treat हो जाएगा दूसरी एक options रहता है कि ये जो leaf है उसको आप dry कर दीजिए and dry करने के बाद जो उसका जो powder बनता है वह सा करके leaf का powder तो वो जो powder है उसको आप सहेद के साथ mix करके भी खा सकते कि ये powder प्लस उसके अंदर mix करिया आप honey तीवन आप छोटे बच्चों को भी देते है तो भी काफी ये अच्छा रहता है कि थोड़े से amount के अंदर आप उसका powder और honey दोनों mix करके जब छोटे बच्चों को देते है तो उससे भी कॉफ के अंदर उनको काफे फाइदा होता है तो वसा का के जिसको कहा जाता है आधा तोड़ा वसी का उसके कुछ traditional नाम देखे तो इंग्लिस में उसको माला बर नट कहा जाता है फिर अडूलसा उसका नाम है आधा तोड़ा वासा, फिर वसाका, गुजराती में उसको अर्डूसी कहते हैं, फिर अर्डूसा भी कहा जाता है तो यह सब उसके अलग-अलग नेम से और इस मेडिसिनल प्लांट नेटिव टू एसिया, वाइटली यूज इन सिद्धा मेडिसिन, आयरवेदिक, होमियोपेथिक एंड यूनानी सिस्टम ओफ मेडिसिन तो वसाका के सीरप का जो प्रॉडक्ट है, फॉर्मिलिसन है कि जो हम कहते हैं उसका वसाका सीरप वो भी आपको मार्केट में मिल जाती है, कि जिसके अंदर मेंली वसाका का एक्स्ट्रेक्ट रहता है बट जो मैंने बताया, वो भी आप ट्राइ कर सकते हैं, कि जो आपके पास वसाका के जो लीफ है, फिर से एक बार में वो पॉइंट यहाँ पे आपके लिए रेपीट कर देता हो कि you have two options, कि एक है वसाका के आपके पास अवेलेबल फ्रेस लीफ फ्रेस लीफ जीजिजिए, एट लिस्ट, समझे के आपके जरूरत के according to पांच से लेकर दस जितने लीफ आप लीजिए, प्लस 100 ml जितना आप ले सकते हैं water प्लस उसके अंदर mix करिये तिसरा ingredient, ginger डारेक्ली आप ginger की जो हम कहते हैं अधरक वो लेशते हैं सकते हैं चौथी चीज है कि आप turmeric का जो powder है, हल्दी जो है, वो थोड़ी उंदर डाल सकते है एंड ये सबी चीज का जो mixture है, उसको करिये गरम उसको करना है अच्छे सहीट की जैसे आप same like making tea same like making tea, जैसे हम चाय बनाते हैं वैसे ही same ये आप कर सकते हैं एंड इसके अंदर even आप तुलसी भी mix कर सकते हैं, जिसको हम कहते है बजिल्स तो तुलसी या फिर बजिल्स के जो leaf है, वो भी आप ले सकते हैं तो ये सबका mixture वाला एक आप काड़ा बनाई है और ये अच्छे से आप 15-20 मिनिट तक उसको अच्छे से boil कर ले जैसे चाई बनाई के लिवत करते हैं और उसके बाद उसको अच्छे से filter कर लीजिए and patient को आप total 4 times दे सकते हैं, 250 ml morning के अंदर फिर दूसरा 250 ml, afternoon के अंदर, फिर 250 ml, evening के अंदर and चौथा 250 ml during the night तो morning, afternoon, evening and night तो इस तरह से भी ये directly उसका जो extract है वो body में जाएगा patient के और काफी relief होती है क्योंकि वसा का एक natural antitensive plant है natural antitensive plant है कि जो आपके body में से cough बाहर निकाल देता है expel out करवाता है और वो काफी help करता है दूसरा option है आपके पास powder तो उसकी जो leaf आपको मिलते है उसको कर लीजिए dry और वो जो powder है उसके अंदर mix करिए honey तो dry powder plus honey तो honey और dry powder को अच्छे से आप थोड़ा से mix करके जो semi-solid जैसा बनेगा कि जो honey के अंदर powder जो है वो अच्छे से mix हो गया है तो यह से पान जैसे चबाते है वैसे यह leaf लीजिए leaf के अंदर आप जो है वो लॉंग जो हम कहते हैं कि लाइक क्लाव कहते हम वो अंदर रखके आप डायरेक्ली खा सकते तो आपको flavor भी मिल जाएगा क्लाव के करण और इसकी जो थोड़ी bitterness होगी वो कम हो जाएगी तो डायरेक्ली यह leaf भी आप खा सकते कि जगर आपको comfortable feel लगे तो तो यह वसाकास से ही काफी फाइदा होता है काउफ के अंदर उसके बाद जो हमारी medicines है कि लाइक फेरेंजियल demulsants की जो बात की जाती है कि ऐसी medicines a demulsants is a agent that forms a soothing film over a mucous membrane relieving minor pain and inflammation of the membrane कि जो हमारा mucous membrane है जो specially RTI का respiratory tract का तो respiratory tract के अंदर जब infection होता है तो inflammation होता है यह membrane का तुश्वक्त यह pharyngeal demulsants होते हैं वो उसके उपर एक soothing film बनाते है और उसको जो है वो heal करने का start करते हैं they start to healing कि जो healing है plus हम जो कहीते है क्योर करना start कर देते हैं pharyngeal demulsants की जो हमारा mucous membrane की जो damage हुआ है due to this continuous coughing कि आपको ज़्यादे excessive coughing होता है तो यह obviously वो damage होगा as well as उसका होगा inflammation तो उसके लिए logenges and cough drops काफी famous है और इसके अंदर भी जो embrogzol करके जो drug है कि जैसे हमने dry cough में देखा था कि dextromethorphan के इस type के cough drops मिलते है कि जो dry cough के लिए है बट जब आपका cough होता है weight तो आप इस type की product purchase करें over the counter उस वक भी ध्यान रखना चाहिए कि आप embrogzol वाला ले रहे है या फिर आप dextromethorphan का ले रहे है कि dextromethorphan dry cough के लिए है जबकि embrogzol का आप लेगे तो यहाँ पे ही लिखाए कि chesty cough तो यह अच्छे से पढ़के ही आपको लेनी है और 15 mg logenges की जो mucolytic का काम करेगी mucolytic logenges clear the airways and help get rid of phlegm तो यह एक option उसके बाद lintus is containing the syrup कि जो इसके अंदर glycerin होता है and leucorize herbal के अंदर leucorize भी काफी famous है कि जिसको कहा जाता है muleti का root भी समझे के आप चबाते हैं तो भी उसका काफी फाइदा हो कि muleti के root के जो समझे के एक छोटा सा टुकड़ा आप आपके mouth के अंदर रखते हैं और उसको चबाते हैं और उसका जो रस निकलेगा वो आप swallow करते तो उससे भी ये खासी के अंदर काफी फाइदा होता है तो यह था फेरेंजियल डिमिल्संस की जो anti-inflammatory का काम करते हैं की जो relieve करते है minor fan and inflammation of the mucous membrane of respiratory tract इसके बाद है expectorant and muco kinetics expectorant that increase airway water or the volume of airway secretion airway secretions को increase करवाते हैं उसका volume and increase the airway and mucolytics are those thin reduce the viscosity of mucus viscosity जो होती है mucus की वो reduce कर देते हैं कि जब viscosity काफी increase होती है पहले जो है वो आप देखो कि nozzle discharge जो होता है वो होता है watery फिर यह जब आपकी condition होती है cold की अब जैसे जैसे cold दिर दिर कम होता जाता है तो आप देखना यह discharge जो है वो water ही था तो अब जो है उसकी viscosity increase होती है काफी जो watery discharge था वो अब हो चुका है viscous और यह जो है वो जमा हो जाता है आपके chest के अंदर जिसी के करण आपको लगता है tight लगते हाँ chest के अंदर plus difficulty होती है और काफी complications होते है और regularly खासी होती है coughing होता है और वो remove करने का आप try करते हैं तो जो second portion के अंदर जो viscosity increase होई viscous बना जो mucus उसको reduce करवाएगी उसको करवाएगी reduce तो यह mucolytics काफी effective बनते है to treat this condition फिर muco kinetics increase the transportability of the mucus by cough अब जब viscosity उसकी कम हो गई है तो वो easily transport हो सकते है coughing के दोरान और body में से जो है वो उसका expel out जो है वो हो जाएगा easy कि viscosity कम हो गई and transportability भी increase हो गई mucus की तो easily आपके body में से वो जमा हुआ सब cough निकल जाएगा and muco regulators suppress underlying mechanisms of mucus hypersecretion और यह जो muco regulator से वो simple word में में का हो तो decrease the mucus secretion mucus secretion करवाना completely कर देंगे decrease तो इस तरह से expector and muco kinetics specially काम करेंगे कि जिसके अंदर involve है bronchial secretion enhancer कि जिसके अंदर sodium और potassium citrate है potassium iodide है guephancin कि जिसको glyceryl guephancin कि जिसको glyceryl guephancin कि जिसको लेट कहा जाता है balsam optolum vasaka and ammonium chloride कि जो vasaka के बारे में तो मैंने already detail में आपको समझाया कि जो secretion enhance कर देते हैं bronchial कि जिसके करण जो cough है वो release हो जाता है and expel out from body कि जैसे आप vasaka use करते तो उससे भी यह होता है कि cough आपका जो भी जमा हो गया है एक जगा पे वो जम चुका है एक ही जगा पे वो accumulate हो जुका है तो वो accumulate हुआ जो cough है वो अब release होना start करेगा due to this expectorant and mucokinetics और vasaka तो herbal है balsam of tolu but guefensin के जो cough syrups काफी popular है यहापे आप देख सकते के ambroxol HCL turbutalin sulfate and guefensin syrup तो यह जो combination वाला जो syrup होता है वो weight cough के अंदर काफी effective because इसके अंदर ऐसे medicine से कि जो cough का release करवाना increase करवाती है और उसको expel out करवाती है आपके body में से तो जब आपको weight cough होता है तो यह काफी effective साबित होता है उसके अलावा जो expectorant and mucokinetics के अंदर दूसरा है mucolytics के जिसके अंदर होता है bromhexin, embrogzol, carbocytin तो यह वाली जो syrup है उसके अंदर आप देख सकते है bromhexin है plus guefensin भी है and साथ में है terbutalin तो terbutalin भी काफी effective है साथ में यह combination बनाता है bromhexin और embrogzol and guefensin की mucolytics and bronchial secretion enhancer दोनों combination में भी यूज होते है काफ सीरप्स के अंदर कार्बो सिस्टीन और एसिटाल सिस्टीन फिर antituses की जो काफ सेंटर को suppress करते है ऐसे की जो reduce करते है काफ production काफ का जो production है वो reduce करवा देते है कि जिसके अंदर opioids है कि जो codine falcodine and ethylmorphine और ये रहेगी RX RX only ये आपको OTC नहीं मिलेगा proper prescriptions के साथ ही doctor की सलाह के साथ ही आपको ये लेनी है proper health checkup के बात these are RX only only then antituses cup center suppressants are second that is non-opioids in then noce capin dextromethorphan and clophenidine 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 तो ये जो option से आपके पास antituses के to treat the condition of coughing उसके बाद antihistamines के जिसके अंदर chlorophenidine malet कि जिसको कहा जाता है popular CPM जो आप उसको कहते है chlorophenidine malet की जो expectorant का भी काम करते है and body में से जो cough है वो release करवाने में help करती है उसके बाद adjuvant antituses जिसके अंदर है bronchodilators salbutamol and terbutalin की जो हमारी bronchitis होती है उनको dilate कर देती है जिसके कारण उनके अंदर जो फसा हुआ जो mucus है cough है वो easily जह हो निकलने में help करेगा तो वो है salbutamol and terbutalin की जो salbutamol का ambroxol के साथ भी syrup होता है as well as terbutalin तो आपने देखा है की जो अलग-अलग syrup के अंदर वो common ingredient रहता है की जो 3 या 4 ingredients जो होते हैं syrup के अंदर तो terbutalin भी उसके अंदर add किया जाते है तो यह थे drugs used to treat coughing home remedies भी हम try कर सकते हैं अलग-अलग for coughing के जिसके अंदर हम use करते है lemon and cinnamon plus honey यह तीनों का combination lemon, cinnamon and honey उसके बाद garlic के जब आप protein आपके खाने में एक garlic है वो भी काफी effective शाविट होता है milk and turmeric आप लेते हैं कि जो हल्दी वाला दूद आप पेते हैं वो बात है honey फिर flaxseed hot peppers फिर also the brandy and ginger tea even brandy से तो कई लोग मालिस भी करते हैं कि आपकी chest उपर उसकी मालिस करें तो भी coughing जो है वो coffee reduce हो जाता है और वो expel out हो जाता है body में से तो यह थी home remedies and medicines as well as herbal medicines for the cough और specially जो हमने सिखा weight cough dry cough का भी lecture अवेलेबल है यहाँ पे eye button पे क्लिक करने से आपको सभी lectures की link मिल जाएगी तो जरूर से हमारी चैनल को subscribe कर लिजे and whatsapp group को join करिए send your name city name and whatsapp on 94 26180836 subscribe the channel press on the bell icon use the formarox android app on google play as well as apple iphone app on app store so get the facilities of study material test series and video lecture on the app good luck and all the best test you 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 you